दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। आपको वीडियो देख के अंदाज़ा हो चुका होगा कि आज का वीडियो हमारा स्टील पे होने वाला है। मतलब इंपॉर्टेंट वीडियो इतना है कि अगर आप साइट इंजीनियर हैं, जहाँ अभी पढ़ रहे हैं, जहाँ अभी फ्रेश, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। आपने Development Length के बारे में सुना ही होगा, और जो साइट पे काम करते हैं इंजीनियर, उन्होंने काम भी किया होगा Development Length, बार बेंडिंग शेड्यूल बनाया होगा, तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आपको सिर्फ पता होता है कि ड्राइंग पे आया था 50D हमने देना है Development Length. तो सामने आप देख रहे हो जिनको जो अभी प्रैक्टिकल नॉलेज जिनको नहीं है, तो सामने जो होता है Anchorage Length या Development Length, वो सामने जो बैंड आप देख रहे हो नीचे अभी दिख रहा होगा आपको, ये जो एल ऐसा बना हुआ है शेप, ये एल ऐसा, ये कितनी देनी होती है और कैसे देते हैं हम, ये आज मैं क्लियर करूंगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि इसमें मैं बताऊंगा कि हम निकालते कैसे हैं। सिंपल फार्मूला है, दो मिनट में आप चुटकी बजा के इसको निकाल सकते हो, कोई ज़्यादा इसमें मुश्किल नहीं है इसको। तो इसको मैं पूरा आपको बेटर वे से बताऊंगा पूरा कि इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको देखनी है। और एक चीज़ मैं बताऊंगा कि Anchorage Length हम देते क्यों हैं। देखो, किसी चीज़ को भी पकड़ना होता है तो हम हाथ को सीधे हाथ से तो पकड़ नहीं सकते, उसको टेढ़ा करते हैं। वैसे ही स्टील के केस में भी होता है कि एंकरेज कंक्रीट में इसको पकड़ के जकड़ के रखने के लिए स्टील को, क्योंकि बाद में क्या होगा, अर्थक्वेक वगैरह आएंगे, विंड लोड वगैरह होंगे, तो बिल्डिंग शेक कर सकती है। उस दौरान जो Beam होता है उसका जोन मैं बताऊंगा, कंप्रेशन टेंशन जोन, उसमें इफेक्ट पड़ता है, तो उस दौरान स्टील मिसप्लेस ना हो जाए, उसको एंकरेज चाहिए होती है, इसलिए हम Development Length प्रोवाइड करते हैं। तो अभी मैं थ्योरेटिकल पार्ट इसका स्टार्ट करता हूँ, जरूर कंप्लीट वीडियो देखना।
तो देखो स्टार्ट करता हूं मैं आज का अभी टॉपिक थ्योरेटिकल पार्ट इसका। देखो एक ये मैंने बनाया है कॉलम अपना, ये आ गया हमारा कॉलम, ये आ गया Beam, बनाने की कोशिश की आप समझ लो, मैं बता देता हूँ थोड़ा। ये आ गया हमारा स्टील, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा Beam में से काफी स्टील बार होते हैं, एक लिए एग्जांपल लिए मैंने। और इसकी जो एंकरेज Development Length कहां से हम लेते हैं, यहां से जहां कॉलम का बाहर का फेस होता है, दूसरा उसने दी होती है कि यहां से यहां हमारा Anchorage Length होता है। और ये लेंथ कितनी होगी, यहां से अगर हम पकड़ें ये, ये और ये यहां तक, ये कितनी Anchorage Length कितनी होनी चाहिए, ये क्वेश्चन पूछा जाता है किसको। देखो कईयों में क्या होता है, ड्राइंग में दिया रहता है कि आपको 50D लेनी है, आपने सबने देखा होगा जो ड्राइंग जानते हैं, या दिया होता है 45D लेनी है या 60D लेनी है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जिनको प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है वो सोच रहे होंगे कि सर डिजाइन पढ़ाना स्टार्ट कर दिया, मतलब जो हम डिग्री में पढ़ रहे हैं, तो ये कुछ नहीं है, ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इंटरव्यू में पूछी जा सकती है ये, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखना, काफी चीजें सीखने को मिलेगी, ठीक है। समझ आ गया कि Anchorage Length क्या होता है। देखो ये हमारा सिंपली सपोर्टेड Beam लूम है, इसको कैंटिलीवर मत समझना, ठीक है। ये आ गया हमारा कंप्रेशन जोन ऊपर वाला, ये क्यों बता रहा हूं मैं लास्ट में इसका क्लियर करूंगा। और नीचे आ गया हमारा टेंशन जोन, बीच में न्यूट्रल आ गया, इसको छोड़ो, इसका काम नहीं है अभी। कंप्रेशन हो गया, टेंशन हो गया। अभी ये जो हम स्टील बार देते हैं ये एंकरेज मतलब पकड़ के रखते हैं। देखो कभी भी लोड पड़ेगा, ऊपर से मैं लोड डालता हूं उस पर, तो ये जो ऊपर वाला Beam होगा मतलब ऊपर की सेक्शन वो ऐसे करेगी, वो नीचे वाली ऐसे, मतलब ऐसे लोड पड़ेगा। नीचे वाली चीज जो होगी वो खींचेगी, यहां खींचेगी, मतलब ऐसे टेंशन पड़ेगी उस चीज पर। और यहां पे वो क्या होगा, कंपैक्ट होगी, मतलब ऐसे देखो नीचे ऊपर ऊपर में कैसे होगा, ऐसे दबाव पड़ेगा और नीचे वाली चीज खींचेगी ऐसे, ठीक है। तो ये नीचे वाला टेंशन हो गया, ऊपर वाला कंप्रेशन हो गया। तो इसको काउंटर करने के लिए स्टील देते हैं हम, वो छोड़ो अभी। अभी आते हैं हम अपने डेवलपमेंट टॉपिक पे। ये आ गया, पहले ये चार्ट आप बना लो या अपने दिमाग में रखो इसको। कंक्रीट ग्रेड होगा जो भी आप यूज करोगे उस स्लैब में या Beam में या जिस जिस चीज का आप Development Length चेक कर रहे हो वहां का ग्रेड आपको पता होना चाहिए। देखो स्लैब में हम एम ट्वेंटी से कम तो करते नहीं है, तो एम ट्वेंटी की वैल्यू ये याद रखनी है कि टाउ वी डी, ये मैं बताता हूं क्या है। एम ट्वेंटी की है one point nine two, M twenty five की है two point two four, M thirty की है two point four, M thirty five की है टू पॉइंट सेवन टू। इससे ज्यादा अभी यूज कम ही किया जाता है साइड पे, ज्यादा अपना एम थर्टी, ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी किया जाता है। और ये वैल्यू आप टेबल बना लो, अभी साथ साथ में नोट्स बनाते जाओ, ये हो गया ये वैल्यू। अभी बात आती है हमारी फार्मूले की, जो सिंपल फार्मूला मैं बताया था। ये फार्मूला इतना इजी है, आप मतलब साइड पे खड़े खड़े कोई कैलकुलेशन नहीं देखनी है, बस आपको ये टेबल पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये फार्मूला आपको लर्न कर लेना है, L D equal to five four tau B D, ठीक है। एल डी क्या हो गया हमारा, Development Length हो गया, और ये आगे बताता हूं, ये हो गया हमारा फाइव, क्या हो गया डाया बार, और ये हो गया हमारा स्ट्रेस कंसिडरेशन जो हम डिजाइन में लेते हैं, ठीक है। अभी क्या करना है आपको, एल डी आ गया हमारा फाइव इंटू, अभी ये फाइव हंड्रेड कहां से आया, मतलब फार्मूला तो ये है। अभी ये स्ट्रेस कंसिडरेशन कहां से लेंगे हम, ये ये होता है हमारा जो भी स्टील बार आप यूज करोगे साइड पे। देखो साइड पे क्या किया जाता है, एफ ई चार सौ पंद्रह, एफ ई पाँच सौ, एफ ई पाँच सौ पचास, और ये आपको मिलेगा कहां सर, हमें कैसे पता चलेगा स्टील पे। आप स्टील बार जब भी साइड पे जाओगे आपने देखना उधर हर एक मीटर के बाद उसका ग्रेड लिखा होता है, उसका मार्क I S mark होता है, ये चीजें उस पर दी होती हैं। तो वहां आपको बैच पे मिल जाएगा कि ये स्टील बार कौन सा है, चार सौ पंद्रह का है, पांच सौ का है, पांच सौ पचास का है। तो मैंने एग्जांपल ले ली कि हम एफ ई फाइव हंड्रेड यहाँ टी एम टी बार यूज कर रहे हैं, तो मैंने लिख दिया यहाँ पांच सौ आ गया। सिंपल भाषा में बताते जा रहा हूं आपको। फोर हमारा सेम आ गया। टाउ वी डी क्या है, हम जो स्लैब कास्ट कर रहे हैं वो वाली, या Beam जो भी है जिसमें मैं एंकरेज देना चाहता हूँ, वो जो Beam है उसमें हम ग्रेड कर रहे हैं एम ट्वेंटी यूज, ठीक है, एम ट्वेंटी ग्रेड यूज कर रहे हैं। तो उसकी टाउ वीडी की वैल्यू क्या है, टाउ वीडी की वैल्यू डाली मैंने यहाँ, उसकी एम ट्वेंटी की टाउ वीडी की वैल्यू है वन पॉइंट नाइन टू, तो ये आ गया one four into one point nine two. Simple clear हो गया, इतना सा आ गया आपको। अभी देखो एल डी इक्वल टू ये पांच सौ आ गया हमारा स्टील का, फोर इंटू वन पॉइंट नाइन टू, ये क्लियर हो गया। अभी हम जब इसको मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, इसको अगर मैं इस चीज को इससे डिवाइड करूंगा तो हमारा आता है सिक्सटी फाइव। आप कैल्सी पे कर सकते हो, मैंने कर लिया है कैलकुलेट, तो आप खुद कर सकते हो, उसको कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आ गया हमारा L D equal to five sixty five. तो हमारा क्या हो गया, अभी हमारी जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ड्राइंग में दिया रहता है 50D 45D, तो हमने इसको खुद से निकाल दिया, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं था। <clears throat> एक फार्मूला था उससे इजीली निकाल दिया हमने कि कैसे है, मतलब कुछ ज्यादा जरूरत नहीं। एक तो आपको ये टेबल पता होना चाहिए, स्टील कौन सा यूज कर रहे हो, कंक्रीट का ग्रेड कौन सा यूज कर रहे हो, तो आप इजीली निकाल दोगे। तो अभी हमारा एलडी कितना आया, एलडी आया हमारा सिक्सटी फाइव डी। जैसे मैंने फाइव बताया था, क्या लिया हमने, डाया बार, यहाँ आप डी भी यूज कर सकते हो तो आपको इजीली पता चल जाएगा। तो एलडी हो गया हमारा सिक्सटी फाइव डी, सिंपल, कुछ नहीं, देखो इजीली निकाल दिया हमने। आपको कोई भी पूछ सकता है कि क्या है क्या नहीं, तो इजीली निकल गया हमारा। अभी एग्जाम्पल लेते हैं हम, ठीक है। अभी हम इस बार को समझ लेते हैं कि हमने कौन सा डाया का यूज किया बार, ये हमने किया है बीस डाया का, मतलब ये बार हम यूज कर रहे हैं ट्वेंटी डाया, ट्वेंटी एम एम का बार यूज कर रहे हैं। तो इसको कैसे निकालेंगे, सिक्सटी फाइव डी, मतलब इसकी डबल ये लेंथ कितनी आएगी, यहां से यहां कितनी लेंथ आएगी वो कैसे निकालेंगे, वो आएगा सिक्सटी फाइव डी था, डी ये आ गया ट्वेंटी, डाया जो यूज हो रहा है जो हमने सिक्सटी फाइव निकाला, तो आगे हमारी तेरह सौ एम एम हमें Development length उसकी देनी ही देनी है, ये हमेशा ध्यान रखना। अभी तेरह सौ आ गया तो चलो मान लो ये कॉलम है हमारा तीन सौ एम एम का, ठीक है, तो तीन सौ यहां आ गया कॉलम में, यहां मैंने कहा था कहां से स्टार्ट होता है, यहां से लेके यहां तक तीन सौ यहां आ गया, प्लस एक मीटर यहां, मतलब नीचे हमारा कितना गया एक मीटर, ये ध्यान रखना। और कई जगह गलती क्या की जाती है, वो नापते ही कहां से Development length, यहां से, मतलब ये चीज नहीं कंसीडर करते, वो बोलते हैं कि जो नीचे एंकरेज है वो हमारी होगी ना। आपको हमेशा कहां से लेनी है, जो कॉलम का फेस होता है, तीन सौ यहां आ गया, एक मीटर यहां आ गया, मतलब ये हो गई हमारा Development length निकल गई। सिंपल फार्मूला था, कोई इसमें ज्यादा थ्योरी नहीं लगाई मैंने। क्या किया, फार्मूला था हमारा, उसमें वैल्यूज पुट की, हमें कंक्रीट का ग्रेड पता होना चाहिए, स्टील का, सिंपल पुट करता गया, हमारा निकल आया ये।
ठीक है, ये सिंपल फंडा था। और एक चीज थंब रूल है इसमें कि जो हमारा कंप्रेशन जोन होता है, कंप्रेशन जोन कहाँ है, यहाँ पे, यहाँ पे आप Development Length कम दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें कितनी कम दो, 1.25 ज्यादा, उससे कम, मतलब जो भी आप इसमें दोगे उससे 1.25 कम, ये इसमें फंडा रहता है। जहां इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये फंडा मैं बता देता हूं, इसको क्या कर देना है आपको, मल्टीप्लाई कर देना है 1.25 से जब भी कंप्रेशन की चुनो। अगर इसमें इतना नहीं उलझना है आपको, कोई इसमें इतने ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप सिंपल यही फार्मूला लगा के यही निकाल के दोनों तरफ प्रोवाइड कर सकते हो, मतलब ऊपर से भी और नीचे का जो बार होगा उसको भी आप ऐसे प्रोवाइड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये सिंपल फंडा था। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आई होगी लाइक जरूर करना और फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। Thank you guys.